हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे channel shyna goyal पर। सो फ्रेंड्स, आप लोगों की रिक्वेस्ट पर मैं जो b.ed semester 1 के क्वेश्चन पेपर्स हैं ये पहले ही लेकर आ रही हूँ। अदरवाइज़ पहले हम इसके जो कंटेंट है वो डिस्कस करते हैं, बाद में हम क्वेश्चन पेपर्स देखते हैं। बट I guess आप लोग पहले देखना चाहते हैं इसका पैटर्न कैसा है। So in this session I am gonna show you the psychological perspectiveineducation B.Ed semester 1 का पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला का ये क्वेश्चन पेपर है 2022 का, ठीक है। 2022 में पिछले ही साल जो पेपर हुए थे, इसके प्रीवियस पेपर्स भी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, या फिर मैं कोशिश करूंगी डिस्क्रिप्शन में उनके लिंक्स मेंशन कर दूं। पिछले 3-4 सालों के पेपर्स आपको मिल जाएंगे यहाँ पर। तो सारे पेपर्स ही बहुत इंपॉर्टेंट है। बच्चे पूछते हैं मैम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बता देना। बच्चे जो पेपर में आपने पिछले 3-4 साल के अगर पेपर देख लिए उससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कुछ भी नहीं है। सिलेबस में देखिए कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं होता, तो वहीं से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, वही लॉन्ग क्वेश्चंस, वही शॉर्ट क्वेश्चंस बनते हैं। सो, uh, स्टार्ट करते हैं आज के सेशन के साथ। बिफोर that अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे SUBSCRIBE ज़रूर कर लीजिएगा और बेल को क्लिक कर दें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जब भी लेटेस्ट वीडियो मैं कोई अपलोड करूं। सो, देखिए आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जो पेपर है psychologicalperspectiveineducation, 70 marks का आपका ये पेपर होता है। 3 घंटे आपको मिलते हैं ये पेपर अटेम्प्ट करने के लिए। और देखिए पेपर में 3 सेक्शंस होते हैं, section A, section B, section C. Section A में आपको 4 क्वेश्चंस दिए होंगे, जिसमें से कोई भी दो मींस कोई भी दो, 1 2 3 4 क्वेश्चंस आप यहाँ पर देख सकते हैं। इनमें से जो भी 2 क्वेश्चंस आपको अच्छे से आते हैं आपने वो पेपर में लिख कर आने हैं प्रॉपर, ठीक है। उसके बाद है सेक्शन बी में क्वेश्चन 5 6 7 8, ये 4 क्वेश्चंस हैं, ठीक है। इनमें से जो भी 2 क्वेश्चन आपको अच्छे से आते हैं, पहले चारों क्वेश्चंस को अच्छे से ध्यान से देख लो, फिर स्टार्ट करना कि कौन सा क्वेश्चन अच्छे से आता है। मीन्स ऐसे नहीं है कि जिसके लिए आप कॉन्फिडेंट हो कि मुझे इसका मीनिंग पता है, ये देखो कि किसका कंटेंट आपको ज़्यादा पता है, ठीक है। कंटेंट आपको 4 टू 5 पेजेस में लिखना होता है, वो मैं अलग एक वीडियो में बताऊंगी कि b.ed के पेपर को किस तरह से अटैम्प्ट करते हैं, कैसे स्टार्टिंग करनी है, कैसे एंडिंग करनी है, ठीक है। तो फिलहाल आप पेपर देखिए और पैटर्न को समझिए। उसके बाद है सेक्शन सी, ये एक कंपलसरी सेक्शन है, यहाँ पे आपको कोई भी चॉइस नहीं दी जाएगी। नाइन्थ क्वेश्चन है, 10 क्वेश्चन इसके सब पार्ट्स होते हैं, हर क्वेश्चन 3 नंबर का है, ठीक है जी। जैसे पार्ट्स 1 2 3 10 पार्ट्स हैं इसके, तो ये सारे के सारे पार्ट्स 3 मार्क्स ईच के हैं, ठीक है। तो पंजाबी मीडियम में भी आप ये पेपर अब यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है, section A, B and C. तो जिन बच्चों का पंजाबी मीडियम है उनके लिए भी ये प्रीवियस पेपर जो है हेल्पफुल रहेगा। सो I am sure ये जो पैटर्न है आपको समझ में आ गया होगा। बाकी हम कंटेंट जो है इसका डिस्कस कर रहे हैं। साइकोलॉजी को भी हम स्टार्ट कर चुके हैं, ठीक है। फिलोसफिकल पर्सपेक्टिव को भी हम सेक्शन ए उसका ऑलमोस्ट कंप्लीट कर चुके हैं। एंड देखिए Teaching Learning Process का मैराथन अपलोड आज हो जाएगा, ठीक है, तो वो आप डेफिनेटली अटेंड करें। कंप्लीट सिलेबस एक ही सेशन में आप लोग वहाँ से देख सकते हैं विद notes, ठीक है जी। तो उसका लिंक मैं यहाँ पर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मेंशन कर दूँगी। अदरवाइज़ अगर आपने बेल ऑन की हुई है तो आपको वो वहाँ से भी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। सो फ्रेंड्स, वीडियो हेल्पफुल रही हो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। And see you in the next video. Till then keep watching friends.